Hello student, my name is Manish. आज मैं बात करने वाला हूँ मध्य प्रदेश कक्षा बारहवीं बोर्ड परीक्षा के परिणाम के बारे में और बताने वाला हूँ कि ये किस फॉर्मूले पर इसका रिजल्ट को जारी किया जा सकता है। इन सभी विषयों के बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो स्टूडेंट, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकॉन को प्रेस कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले। जैसे कि स्टूडेंट को पता होगा, मध्य प्रदेश कक्षा बारहवीं की बोर्ड परीक्षा को रद्द हुए लगभग पंद्रह दिन का समय हो गया है। इसके बावजूद कक्षा बारहवीं के रिजल्ट को लेकर कोई फार्मूला नहीं बन पाया है। इन पर बहुत सारी परेशानियाँ परेशानियाँ हैं जिन पर अभी भी विचार विमर्श किया जा रहा है किस बेसिस पर रिजल्ट को जारी किया जाए। कुछ टीचरों का जो कहना है, जो कक्षा बारहवीं के रिज़ल्ट है वो ग्यारहवीं, दसवीं और जो बारहवीं में इंटरनल एग्ज़ाम, रिवीजन टेस्ट और अर्धवार्षिक परीक्षा हुए थे उनके अंकों के आधार पर रिजल्ट को जारी कर दिया जाए। यहाँ पर जो मेन मुसीबत आ रहा है कक्षा ग्यारहवीं के रिजल्ट को लेकर आ रहा है। कुछ स्कूल के पास इसका डाटा पूरा अच्छी तरीके से सिक्योर है, तो कुछ स्कूल के पास ये डाटा मौजूद ही नहीं है कि कक्षा ग्यारहवीं में कौन से स्टूडेंट ने कितने प्रतिशत अंक अर्जित किए हैं। तो यहाँ पर सबसे बड़ा मुसीबत है इलेवेंथ के रिजल्ट का, क्योंकि पिछले बार भी स्टूडेंट को पता होगा कि कोरोना काल के चलते कोरोना जो संक्रमण था, प्रकोप था, वो बहुत ज़्यादा था। इसके इसके बीच कक्षा ग्यारहवीं के जो भी परिणाम थे उनको रद्द किया गया था और जनरल प्रमोशन के बेसिस पर उनको अंक दिए थे। तो वहाँ पर से मुसीबत हो रहा है। कक्षा ग्यारहवीं के रिज़ल्ट को लेकर कुछ स्कूल ने हाथ खड़ा कर दिए हैं कि हमारे पास इसका डाटा दे पाना बहुत ही मुश्किल है। तो आपको फार्मूला बदलना पड़ेगा और फार्मूला के बारे में जल्द ही विचार विमर्श किया जाएगा। जैसे कि रिपोर्ट निकल कर आ रहा है, मंगलवार या बुधवार तक इसके पूरे फार्मूला बन जाएंगे और उसके लगभग आपके पंद्रह या बीस दिन के बाद रिज़ल्ट को जारी कर दिया जाएगा। तो जो संभवतः जो डेट निकल कर आ रहा है वो आपका बीस जुलाई के आसपास कक्षा बारहवीं के रिज़ल्ट को जारी किया जा सकता है। तो आपको लगातार अपडेट में रहना है और आपको नेक्स्ट क्लास के भी बारे में सोचना होगा, क्योंकि पास आपके पास टाइम नहीं है। टाइम के बेसिस पर आपके रिज़ल्ट में तो ये चीज़ आपका डाउट क्लियर हो गया कि कोई भी स्टूडेंट है वो फेल नहीं होंगे, उनके जो भी अंश होंगे वो इंटरनल जो भी प्रीवियस एग्ज़ाम हुए थे उनके बेसिस पर ही निकाला जाएगा। तो आपको डोंट वरी, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपको जो करना है, चाहे आप बीएससी करो, बीकॉम करो, बीए करो, उनमें आपको एडमिशन प्रोसेस के ऊपर ध्यान देना होगा। आपके पास सिविल सर्विसेज के एग्ज़ाम होते हैं, उनकी तैयारी कर सकते हैं। बहुत सारे स्कोप्स है हर अलग-अलग डिफरेंट फील्ड पर। तो यही चीज़ रिपोर्ट निकल कर आ रहा है कि कक्षा 12वीं के जो रिज़ल्ट है एमपी बोर्ड पर, वो बहुत ही जल्द उनके फार्मूला बन जाएंगे। फार्मूला में सुधार करने की ज़रूरत है क्योंकि 11वीं के रिज़ल्ट को कंसिडर कर पाना हर स्कूल में मुश्किल टास्क है। तो इस टास्क के बीच में फंसा हुआ है कक्षा 12वीं के रिज़ल्ट। तो बहुत ही जल्द इन पर फैसला आना बाकी है। ये सभी अभी औपचारिक है, अनौपचारिक है, इसको औपचारिक रूप में नहीं बताया गया कि क्या किस प्रोसेस से फार्मूला को तैयार किया जाएगा। और जो रिज़ल्ट की बात कर रहे हैं वो आपका जुलाई 20 के बीच में आने की प्रोबेबिलिटी चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो thanks for watching video, please subscribe your channel. Thank you.